नमस्कार, MV Health Tips channel में आपका स्वागत है हैं कि हमें पता ही नहीं चलता इनी कारणों से हम अपने आपको टाइम नहीं दे पाते भाग दोड़ भड़ी जिन्दगी में सरदर्ध होना तो लाजमी है जी हाँ अगर आप काम करते हैं तो सिरदर्ध होगा ही टेंसन लेने की कोई जरूत नहीं है लेकिन लोग ऐसा करते ही है सरदर्ध हुआ नहीं की टेंसन ले ली सरदर्ध हुआ नहीं की पेन किलर खा लिए पेन किलर खाने से वो खुद को नुकसान पहुचाते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि पेन किलर ना खाया जाए तो इसका क्या उपाय हो सकता है आपको बता दें कि आपके इसी सवाल का जवाब लेकर आए हैं हम इस वीडियो में तो अगर आप सोच रहें हैं कि ऐसी कोई चीज जो बिना गोली खाए सरदर दूर कर दे तो उसका उपाय इस वीडियो में है तो आईए जान लेते हैं वो तरकीब जिसको जानने के बाद और उसके करने से सर्दद छूमंतर हो जाएगा सर्दद दूर करने की वो खास विधी है एक कप लेमन जूस इस लेमन जूस को बनाने की विधी कुछ इस प्रकार है आधा कप लेमन जूस, एक चम्मच शहद, दो ड्रॉप्स लेवेंडर ओयल, जी हाँ लेवेंडर ओयल तो आईए आपको बताते हैं कि इसके बनाने की विधी क्या है इन सारी चीजों को एक कप में मिक्स कर लें लीजिये हापका जूस तैयार है देखा इस जूस को तयार करना बहुत ही आसान है तो देखा आपने इस जूस को कितनी जल्दी बना लिया गया अब आपको इस जूस की विशेशता बताते हैं ये जूस आपके सिर्दर्द को एक घंटे में ठीक कर देगा इस जूस में विटामिन सी और एंटी आक्सिडेंट होता है खून में मिलके नकारात्म को तेजना को कम कर देता है इस से आपका सर्दर्द बिल्कुल बंद हो जाता है आगे से ये ध्यान रखें कि जब भी सर्दर्द हो तो कोई भी गोली न खाएं उसकी जगह पे ये जूस पी लें हमारे द्वारा बताया गया उपाय या समाधान या जानकारी बड़े बड़े वैद्धियों एवं आयरुवेद अच्चारों की लिखी गई रचनाओं से लिए गए हैं आप इन्हें पूरे विश्वास के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो उमीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परिशानी का हल ढूंड रहे हैं तो आप हमें कमेंट वाक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद नमस्कार